हाय गुड मॉर्निंग। तो चलिए जान लेते हैं कि आज के मार्केट में एक्शन किस तरह का रह सकता है। आज NIFTY की EXPIRY भी है, तो आज आपको किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, क्या Key levels है, ये सब हम जान लेते हैं। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए NIFTY जो है वो एक फ्रेश ऑल टाइम हाई पे कल NIFTY ने क्लोजिंग दी और जैसा कि हमने डिस्कस किया था बाईस दो सौ और बाईस दो सौ पचास जो था उसने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह एक्ट किया। मार्केट ने पिछले दो दिन में वहीं से सपोर्ट लेके और मार्केट वापस घूमा है। तो जो सपोर्ट है उसको मार्केट ने टेस्ट किया है और कल मार्केट ने वहीं से सपोर्ट लेके और एक अच्छी क्लोजिंग दी है, जो एक फ्रेश ऑल टाइम हाई है उस पर मार्केट ने क्लोजिंग दी है। तो बाईस दो सौ पचास और बाईस तीन सौ है, ये अभी नियर टर्म में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। और अगर मैं ब्रॉडर टर्म की बात करूं तो आप ये मान के चलिए बाईस हज़ार से और बाईस एक सौ पचास की जो रेंज है वो एक मार्केट के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का वर्क करेगा फॉर द ब्रॉडर टर्म की मैं बात कर रहा हूं। और अगर मैं बात करूं टारगेट की तो बाईस छः सौ, बाईस छः सौ पचास, twenty two six hundred, twenty two six fifty का जो लेवल है that is the immediate target for Nifty. तो जो ओवरऑल सेंटिमेंट है वो NIFTY का काफ़ी बुलिश दिख रहा है। अगर मैं डेरिवेटिव डेटा की बात करूं तो देखिए अपार्ट फ्रॉम ओआई डेटा जो अपना ओपन इंटरेस्ट हम देखते हैं ऑप्शंस का, उसके अलावा अगर मैं फ्यूचर डेरिवेटिव डेटा को देखूं, क्योंकि आज EXPIRY है, तो वो एक शॉर्ट कवरिंग को इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग है वो हमें देखने को मिल सकती है। अगर मार्केट 22,500 के ऊपर सस्टेन करता है तो हमें एक शॉर्ट कवरिंग रैली देखने को मिल सकती है, एक शार्प अपमूव हमें देखने को मिल सकता है 22,650 पे। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि 22,500 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन कर रहा है तो आज आपको उस टाइम पे शॉर्ट मार्केट पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो फ्यूचर्स का डेटा है वो बता रहा है कि यहाँ पे एक शार्प शॉर्ट कवरिंग रैली यहाँ पे देखने को मिल सकती है, जो कि ट्वेंटी टू सिक्स फिफ्टी तक जा सकती है इवन आज के सेशन में ही। तो ये एक नई चीज़ है जो फ्यूचर्स का डेटा है उससे जो ये निकल के आया है, और ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि आज EXPIRY है, तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। वहीं पे अगर मैं ओपन इंटरेस्ट की बात करूं तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है on the call side that is on twenty three thousand and the second highest is at twenty two eight hundred. जो कॉल साइड में ओपन इंटरेस्ट है वो हाईएस्ट है 23,000 पे और सेकंड हाईएस्ट है 22,800 पे। और जो पुट साइड का हाईएस्ट ओआई डेटा है वो है हाईएस्ट है 22,000 पे और सेकंड हाईएस्ट है वो 22,300 पे है। और साथ ही जो 22,400 का लेवल है वहाँ पे हमें एक अच्छी खासी कॉल अनवाइंडिंग देखने को मिली है, क्योंकि कल मार्केट ऊपर गया था तो जिन्होंने 22,400 के लेवल पे कॉल राइटिंग कर रखी थी, जो मार्केट पे शॉर्ट थे, उन्होंने अपने कॉल्स की अनवाइंडिंग की है। तो देखिए ये जो डेटा है, जो पुट जो पुट का ओआई डेटा है, ये भी मार्केट में बुलिशनेस को इंडिकेट कर रहा है। अगर मैं आपको बताऊं, देखिए बाईस तीन सौ और बाईस चार सौ, ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड और ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड का लेवल है, वहाँ पे हमें डिसेंट पुट राइटिंग देखने को मिली है। और इसको जब आप मर्ज करते हो हमें एक ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड पे एक मीनिंगफुल अनवाइंडिंग देखने को मिली है कॉल की। तो इस चीज़ को जब आप मिला के देखोगे कि twenty two three hundred, twenty two four hundred है, वहाँ पे अच्छी खासी पुट राइटिंग हुई है और ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड पे कॉल की अनवाइंडिंग हुई है अच्छी खासी। तो ये शो कर रहा है कि मार्केट में एक बुलिश सेटअप बना है, यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है। और इसके साथ अगर आप फ्यूचर का जो डेटा है उसको भी देखते हो तो यहाँ पे मार्केट में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, हालांकि मैं गलत हो सकता हूँ, लेकिन अगर मार्केट ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करता है तो ट्वेंटी टू सिक्स फिफ्टी का लेवल हमें इवन आज के सेशन में भी देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल अगर मैं आपको बताऊं NIFTY का, तो NIFTY का जो देखिए जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है that will be around twenty two two fifty से ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड आप मान के चलिए, और जो इमीडिएट टारगेट है वो twenty two six hundred, twenty two six fifty है। तो ये होगी बात NIFTY की। वहीं पे अगर मैं एफ I I और डी I I की बात करूं तो कल दोनों ने अच्छी खासी बाइंग की है। एफ I ने बाई की है twenty seven hundred, twenty seven sixty six crore की, और जो डी I है उन्होंने बाई किया है twenty one hundred forty nine crore की। दोनों ही है एफ I D I, दोनों ने अच्छी खासी यहाँ पे बाइंग की है। और अब मैं बात कर लेता हूँ BANK NIFTY की, जिसका आप सभी को काफ़ी इंतज़ार रहता है। <clears throat> तो देखिए BANK NIFTY है, BANK NIFTY ने कॉन्जिक्यूटिवली फिफ्थ डे पे भी एक पॉजिटिव क्लोजिंग दी है, तो BANK NIFTY भी काफ़ी बुलिश दिख रहा है यहाँ पे। और BANK NIFTY में एक नया पैटर्न यहाँ पे देखने को मिला है, हायर हाई फॉर्मेशन यहाँ पे BANK NIFTY में देखने को मिल रहे हैं कि एक नया हायर हाई बनता जा रहा है जो कि एक बुलिश पैटर्न होता है। BANK NIFTY की अगर मैं आपको लेवल्स बताऊं तो देखिए BANK NIFTY अगले कुछ दिन में अपना जो ऑल टाइम हाई है उसको टेस्ट कर सकता है। और अगर मैं बात करूं सपोर्ट की तो इमीडिएट सपोर्ट जो है BANK NIFTY के लिए दैट इज एट forty seven six fifty से फोर्टी सेवन एट हंड्रेड, ये जो डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है इसमें BANK NIFTY के लिए इमीडिएट सपोर्ट होगा। अगर उस लेवल पे BANK NIFTY आता है तो आप बाइंग कंसिडर कर सकते हो, वो उस डिप को आप बाई कर सकते हो। और जो रेजिस्टेंस लेवल मुझे अभी दिखाई दे रहा है वो है forty eight one fifty, forty eight three hundred का ऊपर की तरफ। तो देखिए मार्केट क्या है कि BANK NIFTY वो अपने ऑल टाइम हाई से और थोड़ा सा नीचे है और NIFTY है वो अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। तो जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे एक, एक फ्रेश हाई बना के मार्केट ट्रेड करता है तो फिर मार्केट एक अनचार्टेड टेरिटरी में ट्रेड करता है, मतलब वहां पे पहले कभी गया नहीं है, वो एक अनचार्टेड टेरिटरी है। तो वहां पे रेजिस्टेंस को निकाल पाना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि अभी हमें पता नहीं है और कितना ऊपर जा सकता है। इसीलिए NIFTY में अगर मैं आपको बताऊं तो मैं ट्वेंटी टू एट हंड्रेड तक का अपसाइड देख रहा हूं, वहां तक हम जा सकते हैं। मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आज ही वहां जाएंगे, लेकिन हाँ अगले वीक हम ट्वेंटी टू एट हंड्रेड का लेवल भी वहां पे देख सकते हैं।
और BANK NIFTY है उसमें मैंने आपको जैसा कि बताया कि रेजिस्टेंस लेवल मैंने आपको बोला, BANK NIFTY के लिए मैंने रेजिस्टेंस नाम का यूज़ नहीं किया है क्योंकि वो अनचार्टेड टेरिटरी में है, तो वहाँ पे 22,800 का लेवल हम नेक्स्ट वीक देख सकते हैं, ऊपर कितना भी वो जा सकता है जब, क्योंकि वो एक फ्रेश हाई पे खड़ा है, जबकि BANK NIFTY वो अपने फ्रेश हाई से थोड़ा सा नीचे है। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लेवल है वो निकल के आता है। तो अगर BANK NIFTY में एक डिप आता है नीचे की तरफ 47,650 या 47,800 के आसपास, तो वहाँ पे आप बाइंग कंसिडर कर सकते हो। और ऊपर अगर आता है तो एक बार के लिए आप 48,150 से 48,300 के पास अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, या उस लेवल को तोड़ने के बाद आप फ्रेश बाइंग कर सकते हो। तो ये है NIFTY और BANK NIFTY दोनों के जो Key levels हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बताए हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ गिफ्ट NIFTY की, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उस टाइम पे गिफ्ट NIFTY है तो वो थोड़ा सा स्लाइटली पॉजिटिव ट्रेड कर रहा है, तो I am expecting कि आज का आज का दिन है वो भी बुलिश रहना चाहिए। बाकी देखिए मैं कोई ये जस्ट एक एनालिसिस है और मैं बिल्कुल गलत हो सकता हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है कि जो मैं बता रहा हूँ वो वही होगा मार्केट में। इट्स जस्ट माई एनालिसिस, जो कि जो आपका एनालिसिस है उसके साथ आप मिला के देखिए। तो ये Key levels हैं NIFTY और BANK NIFTY दोनों के, दोनों का ही सेटअप है वो बुलिश दिख रहा है। जो ओआई डेटा है वो NIFTY का काफ़ी बुलिश मुझे दिखाई दे रहा है, तो मार्केट यहाँ से ऊपर जाके आ, आज के सेशन में भी हमें एक पॉजिटिव मार्केट दिख सकता है, मार्केट ऊपर जाके आज के सेशन में भी बंद हो सकता है। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video and have a profitable day.